पुनः एक बार आपको इस कक्षा में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, आपके पत्र छः में, यानी सी सी सिक्स में अनेक कवियों की श्रृंखला में आपके पास सुदामा पांडे धूमिल का भी नाम है। सुदामा पांडे धूमिल के व्यक्तित्व और कृतित्व को आज हम देखते हैं, समझते हैं। सुदामा पांडे धूमिल हिंदी की समकालीन कविता के दौर के आक्रामक कवियों में से एक हैं। आपके मन में यह सवाल आ रहा होगा कि आपने प्रयोगवाद पढ़ा, प्रगतिवाद पढ़ा, उसके पहले आपने छायावाद पढ़ा था। आपने छायावाद पढ़ा, प्रयोगवाद पढ़ा, प्रग, प्रगतिवाद पढ़ा, उसके बाद प्रयोगवाद आपने पढ़ा, फिर नई कविता का दौर भी आपने पढ़ा। अब यह समकालीन कविता क्या है? यह जो नई कविता के बाद का दौर को समकालीन कविता के दौर के नाम से जाना जाता है। सुदामा पांडे धूमिल को उसी कविता के दौर का एक बहुत प्रमुख और प्रखर कवि के रूप में जाना जाता है। इनकी कविताओं में आज़ादी के सपनों के मोहभंग की पीड़ा और आक्रोश की सबसे सशक्त अभिव्यक्ति मिलती है। वह व्यवस्था जिसने जनता को छला है, जिसने उसको आईना दिखाना मानो धूमिल की आईना दिखाया है, उस व्यवस्था को उघाड़ने का काम धूमिल की कविताओं ने किया है और धूमिल की रचना धर्मिता का यही परम लक्ष्य भी रहा है। सुदामा पांडे धूमिल हिंदी की समकालीन कविता के दौर के मील के पत्थर सरीखे कवियों में से एक हैं। उनकी कविताओं में आज़ादी के सपनों के मोह भंग की पीड़ा और आक्रोश की सबसे सशक्त अभिव्यक्ति मिलती है। आज़ादी के सपनों के मोहभंग की पीड़ा आज़ादी के समय भारतवासियों ने और उन लोगों ने जिन्होंने आज़ादी के लिए संघर्ष किया था, उन सबों के सपनों का एक आज़ाद भारत था, जहाँ पर भेदभाव नहीं थे, वर्ग भेद नहीं था, उनके सपनों के भारत में छुआछूत नहीं था, जात पात का भेद नहीं था, ऊंचे नीचे का भेद नहीं था, पूंजीपति और शोषित वर्ग की कोई कल्पना नहीं थी। वह उनकी आज़ाद भारत का एक सपना था। किंतु आज़ादी के बाद यह सपना टूटने लगा। अपने देश में आज़ादी के बाद कई वर्षों के तक ये सारे परिवर्तन होने के इंतज़ार किए गए और उम्मीद रखी गई, किंतु धीरे-धीरे लोगों को यथार्थ से परिचय होने लगा और उनका, उनकी अपेक्षाएँ टूटने लगीं और इन सपनों से उनका मोह भंग होने लगा। तो इस मोह भंग के फलस्वरूप आम लोगों के मन में, उस शोषित वर्ग के मन में, उस दलित वर्ग के मन में, उस कमज़ोर और पीड़ित वर्ग के मन में पीड़ा और आक्रोश भर गया था। और कवि की लेखनी में जो सजग कवि थे, जिन्होंने युग की नब्ज पर अपनी हाथ रखा हुआ था, उन कवियों की लेखनी में भी वही पीड़ा और वही आक्रोश स्याही बनकर उतर पड़ी थी। व्यवस्था जिसने जनता को छला है, उसको आईना दिखाना उस काल के कवि धूमिल की रचनाओं का परम लक्ष्य बन गया था। धूमिल का जन्म 9 नवंबर 1936 ईस्वी को हुआ था। यह वाराणसी के पास खेवली गांव में इनका जन्म हुआ था। इनका मूल नाम सुदामा पांडे था। इनके पिता का नाम पंडित शिवनायक था और माँ का नाम रसवंती देवी था। सन उन्नीस में आईटीआई वाराणसी से विद्युत डिप्लोमा लेकर वे वहीं विद्युत अनुदेशक बन गए। इन्होंने कड़ी मेहनत की, एक लंबा संघर्ष किया अपने जीवन में, लेकिन इनका स्वभाव बहुत अक्खड़ था और ये अपनी शर्तों पर अपनी ज़िंदगी जीने वाले इंसान थे। इन्होंने किसी के समक्ष जी हुजूरी में अपना मस्तक नहीं झुकाया। ये बहुत ही स्वाभिमानी और अक्खड़ किस्म के एक व्यक्ति थे। इसी कारण वे काम नहीं मिलने के कारण एक उनका कलकत्ता जाना हुआ और कलकत्ता जाकर के उन्होंने काम करना, बल्कि मजदूरी करने की शुरुआत उन्होंने कर दी थी। इस दौरान उनके एक मित्र को यह बात पता चली तो उन्होंने उनके लिए एक दूसरे काम का इंतज़ाम कर दिया था, जो उनकी मजदूरी वाले काम से थोड़ा बेहतर काम था। कवि धूमिल किसी भी प्रकार से किसी के भी प्रभाव में नहीं रहना चाहते थे और उन्होंने अपने मालिक से नहीं बनने के कारण वह नौकरी भी उन्होंने छोड़ दी। अड़तीस वर्ष के अल्पायु में ही कवि धूमिल को ब्रेन ट्यूमर की शिकायत हो गई और वे इस संसार को छोड़कर चल बसे। किंतु इतनी कम उम्र में उन्होंने बहुत ही महत्वपूर्ण कविताओं का योगदान हिंदी साहित्य को दिया। उनकी कविताओं में आज़ादी के सपनों के मोहभंग की पीड़ा और आक्रोश को सबसे सशक्त अभिव्यक्ति मिलती है। इनकी 1960 के बाद की मोहभंग की जिन कविताओं की शुरुआत हुई थी, उन कविताओं को रचने वाले कवियों में धूमिल का नाम बहुत ही आदर के साथ लिया जाता है। उनकी कविता में परंपरा, सभ्यता, सुरुचि, शालीनता और भद्रता का विरोध है। वह वैसे जीवन के विरोधी रहे सदैव जो जीवन नाटकीय रहा है, जिस जीवन में एक आडंबर रहा है, वैसे जीवन के वो सदैव विरोधी रहे हैं। क्योंकि वे मानते थे कि इन सब की आड़ में जो हृदय पलता है वह हृदय छलने वाला हृदय होता है, वह हृदय शोषण करने वाला हृदय होता है। कवि धूमिल यह भी जानते थे कि व्यवस्था अपनी रक्षा के लिए इन सब का उपयोग करती है, इसलिए वे इन सब चीज़ों का विरोध करते हैं। वे निहायत यथार्थवादी कवि हैं और वे इसी यथार्थ को जीवन का सत्य मानते थे। इस आडंबर और दिखावेबाजी के विरोध के कारण उनकी कविता में एक प्रकार की आक्रामकता मिलती है और इसी आक्रामकता के कारण उनकी कविता की प्रभावशीलता बढ़ती जाती है। धूमिल अकविता आंदोलन के प्रमुख कवियों में से एक कवि हैं। धूमिल अपनी कविता के माध्यम से एक ऐसी काव्य भाषा विकसित करते हैं जो हिंदी कविता के दौर की काव्य भाषा की रूमानियत, अतिशय कल्पनाशीलता और जटिल बिंब धर्मिता के से मुक्त होती है। उनकी भाषा काव्य सत्य को जीवन सत्य के अधिकाधिक निकट लाती है। कवि धूमिल जीवन को उसकी पूरी यथार्थता में उसे स्वीकार करते हैं और धूमिल का यही सच्चापन उन्हें हिंदी साहित्य में एक अमर कवि के रूप में प्रतिष्ठित करता है। धूमिल की रचनाओं के विषय में हम लोग चर्चा करते हैं। धूमिल के मुख्यतः तीन काव्य संग्रह जाने जाते हैं और ये तीन काव्य संग्रह उनके प्रकाशित हैं और तीनों हिंदी साहित्य में अपना प्रमुख स्थान बनाते हैं। इनके काव्य संग्रह हैं संसद से सड़क तक, कल सुनना मुझे, सुदामा पांडे का प्रजातंत्र। विद्यार्थियों, धूमिल का निधन 10 फरवरी 1975 ईस्वी को ब्रेन ट्यूमर के कारण हो गया। उन्हें मरणोपरांत उन्नीस सौ उनासी में कल सुनना मुझे काव्य संग्रह के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया। धूमिल की कुछ लोकप्रिय कविताओं को आप जरूर पढ़ें, जिनमें हैं मोची राम, 20 साल बाद, पटकथा, रोटी और संसद, लोहे का स्वाद, यात्री का वक्तव्य, किस्सा ए जनतंत्र, विद्रोह, गरीबी, आश्वस्ति, मैंने घुटने से कहा, हरित क्रांति, कुछ सूचनाएँ, किस्सा जनतंत्र का, 20 साल बाद, घर में वापसी, मेरे घर में पाँच जोड़ी आँखें हैं, पुरुबिया सूरज, कविता के भ्रम में, अनेकानेक कवि की कविताएँ हैं जिन्हें अगर आप पढ़ेंगे तो आपको बहुत आनंद आएगा और आपको उस कालखंड की सामाजिक और राजनीतिक स्थिति का परिचय प्राप्त होगा। आपको एक आम आदमी की पीड़ा का, पीड़ा के यथार्थ का अनुभव होगा। आपको यह अनुभव होगा कि किस प्रकार से जनता की पीड़ा किसी कवि की पीड़ा बनती है और फिर वह उसे अपनी लेखनी में ढालकर समाज के समक्ष प्रस्तुत करता है। जनपक्षधरता और जनता की बात समाज की विडंबनाओं को लोगों के समक्ष अपनी लेखनी में ढालकर लाने के कारण एक आडंबरहीन भाषा और बातों को सच सच प्रस्तुत करने के कारण कवि धूमिल हिंदी साहित्य में अमर हो गए। विद्यार्थियों, आप कवि कवि धूमिल की जिन कविताओं को मैंने अनुशंसा की है, उन कविताओं का को ज़रूर पढ़ेंगे। आपको ये सारी कविताएँ उपलब्ध हो जाएँगी, ऑनलाइन भी आपको उपलब्ध हो जाएँगी। अगर आपको इन कविताओं को पढ़ने की इच्छा हो तो आप मुझे व्हाट्सएप पर कहेंगे, मैं इनका पीडीएफ आपको उपलब्ध करवा दूँगी। मुझे उम्मीद है कि आप धूमिल, कवि धूमिल को आपने समझा होगा, इनके व्यक्तित्व और कृतित्व को समझा होगा और मैं इनसे, इससे संबंधित पीडीएफ आपको उपलब्ध करवा दूँगी वेबसाइट पर। सो पुनः ढेर सारी शुभकामनाएँ। खूब पढ़िए, खूब बढ़िए और खूब गुनिए, कुछ नया रचिए। ढेर सारी शुभकामनाएँ। धन्यवाद।